दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है राजेंद्र प्रताप सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel view point with Rajendra. समकालीन कलाकारों पर आधारित ऑडियो सीरीज का यह पांचवा अंक प्रस्तुत है। आज हम चर्चा करेंगे रूसी कलाकार निकोलस रोरिक के बारे में। मित्रों, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मित्रों, आप समकालीन कलाकारों की पूरी ऑडियो सीरीज को प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर सुनें, यह आपकी तैयारी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। तो फिर चलिए सुनते हैं अमर कला के अजर सर्जक निकोलस रोरिक के बारे में। निकोलस रोरिक रूसी कलाकार थे, पर उनके जीवन का अधिकांश हिस्सा भारत में बीता। जाहिर है रोरिक की कला का भारतीय कलाकारों पर गहरा प्रभाव पड़ा था और अनेक कलाकारों को उनकी कृतियों से गहरी प्रेरणा भी मिली थी। निकोलस रोरिक भारतीय न होते हुए भी भारत की कला के प्रेरक रहे और यहाँ की संस्कृति को विकसित करने में उनकी भी भूमिका रही है। यही कारण है कि हम जब भी भारतीय कला के आधुनिक स्वरूप की बात करते हैं तब रोरिक के अवदान की याद हमें अवश्य आती है। इस कलाकार के अवदान से निश्चय ही भारतीय कला समृद्ध हुई और अनेक पीढ़ियों के कलाकारों ने उनसे प्रेरणा ली। इस महान रूसी कलाकार का जन्म 10 अक्टूबर 1874 को सेंट पीटर्सबर्ग में हुआ था। आरंभिक शिक्षा पाने के बाद अठारह सौ तिरासी में उनका दाखिला सेंट पीटर्सबर्ग के कॉलेज ऑफ के माई में हुआ। इसके बाद अठारह सौ तिरानवे में सेंट पीटर्सबर्ग विश्वविद्यालय ने कला और विधि संकाय की अकादमी में उनका नामांकन हुआ, जहां से उन्होंने वकालत की परीक्षा पास की। अठारह सौ सत्तानवे में उन्होंने एक तस्वीर गोनित्से शीर्षक से बनाई, जिसे जिसके बाद उनकी नियुक्ति एक चित्रकार के पद पर हो गई। इसके बाद वे पेरिस गए, जहां उन्होंने एक वर्ष तक कला की शिक्षा प्राप्त की। इसके तीन वर्ष के बाद यानी 1901 में उनकी शादी आर्ट्स एनकरेजमेंट सोसाइटी के सचिव हेलेना एलोनवा सैपोशिनकोवा से हुई। 1902 से 1905 तक सेंट पीटर्सबर्ग, मास्को तथा कई देशों के शहरों में उनकी कृतियों की प्रदर्शनी लगी। 1906 में उनकी नियुक्ति school of arts and encouragement society के निदेशक के पद पर हुई। 1909 में वे रूसी आर्ट्स एकेडमी के सदस्य बने तो 1910 में विख्यात आर्ट्स वर्ल्ड के अध्यक्ष बने।
रोरिक की जीवन यात्रा इसी तरह आगे बढ़ रही थी। उनकी रुचि और गति संगीत में भी थी। फलतः 1912 में उन्होंने राइट्स ऑफ स्प्रिंग के तत्वाधान में स्त्रिविंस्की नामक संगीतकार के साथ कार्य किया। इस बीच वे 1916 में कैरेलिया नामक शहर में जाकर बस गए, जो उन दिनों फिनलैंड का हिस्सा था। इन दिनों वे अस्वस्थ भी थे। 1919 में उनकी भेंट कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर से लंदन में हुई थी, जो उनके भारत आगमन का आधार बनी। इसके बाद 1920-22 तक रोरिक ने अमेरिका में अपनी कृतियों की कई प्रदर्शनियां की और दूसरे कलागत उद्यम किए। भारत में उनका आगमन मई 1923 में हुआ और इसके बाद अनेक वर्षों तक भले ही उनका यत्र तत्र आना जाना रहा हो, पर वे भारत के ही होकर रहे और अपनी अंतिम सांस भी यहीं ली। उनके जीवन के शेष हिस्से पर हम फिर आएंगे, पहले उनके बहुविध रंगों को देखें। रोरिक बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। Soviet Academy of Fine Arts के छात्र के रूप में उन्होंने बहुत जल्दी कला में अपनी योग्यता प्रमाणित की और दूसरे अनेक देशों में कला शिक्षा प्राप्त कर अपने को एक योग्य कलाकार के रूप में स्थापित कर लिया। महज 31 वर्ष की उम्र में उस सोसाइटी का निदेशक बन जाना कोई सामान्य बात नहीं थी, जो उस समय रूस की सर्वोच्च कला संस्था थी। संगीत, पुरातत्व और इतिहास जैसे दूसरे क्षेत्रों में भी उन्होंने अपनी विशेषज्ञता सिद्ध की और इन क्षेत्रों में भी लगातार काम करते रहे। रंगमंच में भी उनका काम करने का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र बन गया था, जिसमें काम करते हुए वे मंच सजाया करते थे। वे कितना काम कर सकते थे इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, पर उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर माना जाता है अनेक तरह की व्यस्तताओं के बावजूद उन्होंने गिरजाघरों और भवनों के लिए अनेक भित्तिचित्र बनाए तथा सात हजार से अधिक चित्रों की रचना की। यह वह संख्या है जिसे सुनकर कोई भी व्यक्ति हैरान हो सकता है, पर यह संख्या कम भले हो, अधिक बिल्कुल नहीं है। जैसा कि हम बता चुके हैं कि मई 1923 में वे पहली बार भारत की यात्रा पर आए थे। उनके साथ उनकी पत्नी हेलेना रोरिक के अलावा उनके पुत्र स्वेतोस्लाव तथा जॉर्जेस भी थे। सबसे पहले उन्होंने अपना ठिकाना दार्जिलिंग को बनाया। इसके बाद वे कुल्लू गए और वहाँ के रमणीय सौंदर्य पर मुग्ध हो गए। यहीं पर उन्होंने उरु स्वाति शोध केंद्र की स्थापना भी की। कुल्लू में रहते हुए रोरिक ने बृहत्तर हिमालय की पूर्वी और पश्चिमी श्रृंखलाओं के अनगिनत चित्र बनाए, जिनकी सुंदरता आज भी भूदृश्य कलाकारों के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। इन पर्वतीय चित्रों को केवल चित्र भर कह देना इनके महत्व को कम करता है।
क्योंकि यह चित्र अपने में भारत के आध्यात्मिक इतिहास और लोक विश्वासों के मूर्त अभिव्यक्तियाँ हैं। भारत से रोरिक का प्रेम बहुत पहले से था। कहते हैं कि उनके पुराने घर में एक बृहद पर्वत का सुंदर चित्र था। रोरिक को बचपन से ही यह चित्र बड़ा पसंद था। बाद में उन्हें किसी पुस्तक से पता चला कि उनके घर में जिस पर्वत का चित्र है, वह भारत के महानतम पर्वत हिमालय की एक चोटी कंचनजंघा का है। यहीं से रोरिक का भारत प्रेम उमड़ता है और यहाँ आने को वो व्याकुल हो उठते हैं। यह जानना दिलचस्प है कि 1905 में ही रोरिक ने भारत के नाम अपनी कई कृतियों को समर्पित किया और अनेक लेख लिखे। यह क्या विश्वास करने योग्य है कि रोरिक ने देवी श्री लक्ष्मी, श्री कृष्ण, दमयंती तथा भारत के स्वप्न जैसी चित्र श्रृंखलाएं भारत आने से पूर्व ही निर्मित कर दी थी? इस पर विश्वास करने के साथ साथ यह भी जानकर आश्चर्य होगा कि उन्होंने इंडियन पाथ और गायत्री जैसे लेख लिखकर भारत की सांस्कृतिक समृद्धि का बखान किया था तथा यहाँ के आध्यात्मिक ज्ञान की प्रशंसा की थी। उनका प्रसिद्ध रोरिक अभियान भारत से ही शुरू हुआ था, जो मध्य एशिया तक चला। इस यात्रा के अंतर्गत रोरिक ने मंगोलिया, रूस और तिब्बत की यात्रा की थी, जिसमें पाँच वर्ष लगे थे। 1928 में जब उन्होंने दोबारा भारत की यात्रा की, तब हिमालय के अध्ययन के लिए एक केंद्र को स्थापित किया था। इस अध्ययन केंद्र के साथ साथ रोरिक का अनेक क्षेत्रों से संपर्क था, जिसका काम वे पूरे मन से किया करते थे। रोरिक पुरातत्वविद भी थे और उन्होंने पाषाणकालीन कला और संस्कृति पर बहुत शोध किया था। कहा जाता है कि उनकी कला शैली पर इस शोध का बहुत असर है। कुछ कलाविद तो यहाँ तक मानते हैं कि रोरिक के आरंभिक काम पाषाण काल की भव्यता का आभास देते हैं। उनकी आरंभिक कृतियों में शिकारी, मछुआरे या जो योद्धा दिखाई देते हैं, वे बहुत मजबूत कद काठी के बलिष्ठ पाषाणकालीन पुरुषों की याद दिलाते हैं। इन कृतियों को देखकर यह समझ पाना कठिन नहीं है कि आदि मानव जिस तरह संघर्ष और श्रम के जरिए अपने जीवन को स्थिर बनाने का उद्यम कर रहा था, उसी तरह रोरिक के कामगार पुरुष अपने श्रम संघर्ष को प्रदर्शित कर रहे थे। भारत आने के बाद ही रोरिक ने हिमालय के विराट सौंदर्य को अंकित करना शुरू किया था। तब रोरिक के बनाए हिमालय के चित्रों में प्राकृतिक भव्यता के साथ जो आध्यात्मिक पवित्रता दृश्य हुई, वह अनुपम थी।
हिमालय पर उन्होंने न केवल कृतियों का निर्माण किया वरन लिखा भी। अल्ताई हिमालय नामक पुस्तक में उन्होंने भारत की महिमा का वर्णन करते हुए लिखा, भारत तुम्हारे सुरभि सार से हम परिचित हैं। हम उस महान ओम को जानते हैं जो हमें वर्णातीत विराट तक पहुंचाता है। हम भारत, हम तुम्हारी प्राचीन प्रज्ञा का सम्मान करते हैं। रोरिक का भारत प्रेम एक प्रेम भर नहीं है, वह उस संस्कृत का सम्मान है जिसमें सारी मानवता के लिए जगह है और जो अपनी मुक्त बाहें फैलाए अपनी सत्कार के लिए प्रस्तुत रहा है। रोरिक की कला कला तो है ही, वह एक आध्यात्मिक निर्मित भी है जिसमें प्रज्ञा और पवित्रता का पारदर्शी समन्वय है। चूंकि वे विराट मानवीय आदर्श के सलाका थे, इसलिए धरती के कण कण से प्रेम करना उनका स्वभाव था। वे यदि लोक कथाओं, किंवदंतियों, कीर्ति स्तंभों और पुरावशेषों से प्रेरणा ग्रहण करते हैं तो इसलिए कि उनके अंतस में एक ऐसी ज्योति प्रकाशमान थी जो समूचे जगत को भौतिकता से परे आध्यात्मिक ज्ञान की ओर ले जाती थी। उस अंतर के अंधेरे को मिटाकर जिसमें अज्ञानता और वासना ने घर बना लिया है, उनकी कृतियों में अतीत की दृश्यता के साथ जो तात्विक दर्शन की छवि है वह अकारण नहीं है। रोरिक के रंग योजना को भी देखेंगे तो पाएंगे कि गहरे पीले और लाल रंग के प्रयोग से रोरिक के मन के भावों को दीप्त करने का काम करते हैं। उनकी कृतियों के सामने वाले हिस्से में चमकीले रंगों का प्रयोग मिलता है जो क्रमशः लाल और पीले रंगों की द्युति में खो जाते हैं। इस रंग की संगति से दर्शक का चित्त शांत हो जाता है और उसमें सत्य का उद्वेग होता है। यह कृतियां कैनवस में नहीं बनती वरन मुक्त होकर अनंत का आभास देती हैं। खासकर पर्वतीय दृश्य चित्र तो अद्भुत ही हैं। कविगुरु रविंद्रनाथ ने ठीक ही कहा था कि वह निर्बंध और स्वतंत्र है क्योंकि वह महान है। रोरिक स्वयं की कला के बारे में कहते थे, कला का लक्ष्य सौंदर्य का सृजन है। सौंदर्य के माध्यम से हम विजय की प्राप्ति करते हैं। विजय के सहारे हम परस्पर एक होते हैं और सौंदर्य के माध्यम से ही हम प्रार्थना करते हैं। यह असाधारण रोरिक के व्यक्तित्व को अद्भुत बनाती है कि वह जीवन पर्यंत मनुष्य मात्र के स्वभाव के लिए काम करते रहे। कलाकार यद्यपि वे महान थे, पर कला उनका अभीष्ट कभी नहीं रही, इसलिए उस पर मान उन्होंने कभी नहीं किया। वे परम मानवीय आत्मा थे और चाहते थे कि पूरी दुनिया में भाईचारा स्थापित हो। विश्व शांति का ऐसा अग्रदूत शायद ही हुआ हो जो युद्ध को मानवता पर कलंक मानता हो।
बुद्ध और गांधी के बाद उन्हीं की करुणा और अहिंसा पर मर मिटने वाला, उनके ही देश को अपना सर्वस्व समझने वाला रोरिक के अलावा कोई दूसरा ना था। उनके इस स्वप्न का मूर्त रूप हमें रोरिक संधि के रूप में दिखाई देता है, जिसे लगभग 35 देशों ने माना और जिस पर अमेरिका सहित 21 देशों के हस्ताक्षर हुए। इस संधि में कहा गया कि युद्ध होने के समय यह ध्यान रखा जाए कि सांस्कृतिक संस्थाओं और स्मारकों को किसी तरह का नुकसान न पहुंचे। इस संधि का प्रतीक चिन्ह शांति पताका है। यह एक कलाकार के मानवीय आदर्श का असाधारण कार्य ही नहीं, वरन युद्ध को घृणित और अमानवीय कार्रवाई घोषित करना भी है। रोरिक का कथन है, जब समूची धरती दुनिया की सांस्कृतिक संपदाओं की रक्षा करती हुई शांति पताका के नीचे आ जाएगी, तब स्वयं युद्ध के लिए कोई जगह नहीं बचेगी। इसका असर यह भी है कि संस्कृत के संस्थानों, स्मारकों और चिन्हों के अलावा जो कुछ भी है वह मानवता के भौतिक विकास का ही सूचक है, जिसके रहने या नष्ट हो जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। यह एक सांस्कृतिक मेघा ही कर सकती है और ऐसा साहस सिर्फ उसी में हो सकता था। कलाकार की कला को भारत के लोगों ने द मॉडर्न रिव्यू के माध्यम से जाना। इस पत्रिका ने 1921 में जोसेफ फिंगर का एक लेख प्रकाशित किया था, जिसने रोरिक की कला पर विस्तार से लिखा था तथा पत्रिका ने इस लेख के साथ रोरिक की कई कृतियां भी प्रकाशित की थी। 1924 में रोरिक ने भारत के सिक्किम और भूटान में पर्वतारोहण किया तो 1925 से 1928 तक मध्य एशिया की यात्रा, जिसकी चर्चा की जा चुकी है। उन्नीस सौ उनतीस में उनकी प्रसिद्ध संधि रोरिक संधि की परियोजना का प्रकाशन हुआ और जिसके लिए उन्होंने अमेरिका तथा यूरोप की यात्रा की और सांस्कृतिक संपदाओं की रक्षा पर सबसे अधिक बल दिया। इसके बाद कुल्लू के अपने द्वारा स्थापित संस्थान में वैज्ञानिक शोध किया और आसपास के क्षेत्रों का भ्रमण किया। रोरिक एक मायने में पर्वत पुत्र ही थे, क्योंकि पर्वतों से उतना प्यार बहुत कम लोगों का होता है। लगातार पर्वतारोहण करने वाले इस कलाकार का मन पर्वतों से कभी नहीं भरा। 1934-35 में उन्होंने मंचूरिया सहित कई देशों की यात्राएं की और पर्वतारोहण किया। इसके बाद विज्ञान से संबंधित शोध कार्य में व्यस्त रहे और इसी बीच 1936 से सेना यानी कि रेड आर्मी के और इसी बीच और इसी बीच 1936 से भारत में स्थायी रूप से रहने का निर्णय लिया। उन्होंने सोवियत संघ की तत्कालीन लाल सेना के लाभ के लिए अपनी कृतियों की प्रदर्शनी भी की और देश प्रेम संबंधी निबंध भी लिखे। इसी अवधि में उन्होंने अमेरिकी रूसी सांस्कृतिक संघ का अध्यक्ष भी बनाया गया। 1946 में रोरिक ने कई बार सोवियत संघ की यात्रा की, वहां जनसभाएं की और कलाकारों को प्रोत्साहित करते रहने का प्रयत्न किया।
तेरह दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को कुल्लू में ही इस कलाकार ने अपनी जीवन लीला समाप्त की। रोरिक की कला के प्रशंसकों में जवाहरलाल नेहरू सहित उस दौर के अनेक नेता और सांस्कृतिकविद थे। ने तो कई बार कुल्लू जाकर रोरिक की कृतियों को देखा था तथा उनकी मननशीलता का बखान किया था। रविंद्रनाथ से उनकी जो भेंट 1919 में हुई थी, वह एक गहरी मित्रता में बदल गई थी। बाद के दिनों में जब रोरिक भारत रहने लगे तो उन दिनों की मशहूर फ़िल्म निर्देशिका देविका रानी से उनकी नज़दीकी बढ़ी और दोनों ने विवाह भी कर लिया। मालूम हो कि देविका रानी रविंद्रनाथ टैगोर की चचेरी बहन थी। रोरिक ने अपने जीवन काल में रविंद्रनाथ का बड़ा सम्मान किया। उन्होंने टैगोर और तालस्ताय नामक एक निबंध लिखा था और उसमें रविंद्रनाथ से अपनी पहली भेंट को भावुकता के साथ याद किया। इस लेख में उन्होंने रामकृष्ण परमहंस और विवेकानंद की चर्चा भी की और बताया कि इनके कारण ही भारत से उनका प्रेम हुआ। रोरिक गीता और टैगोर की गीतांजलि को हमेशा अपने साथ रखा करते थे और निरंतर इनका अध्ययन भी करते थे। रोरिक ने असंख्य कृतियों की सृजना की, अनेक भित्ति चित्र बनाए और जीवन में ऐसे ऐसे काम किए जो एक व्यक्ति का अपने छोटे से जीवन में कर पाना संभव नहीं लगता। बहरहाल उनकी प्रमुख उल्लेखनीय कृतियाँ इस प्रकार हैं। वृद्धों का मिलन, सागर पार के अतिथि, जलयानों का निर्माण, संतान, जीवन का स्रोत, संदेशवाहक, शासक, धरती के तार, पहाड़ियों में अपनी झोपड़ी के पास एक वृद्ध, सुदूर चीन की दीवार, मंगोलिया, मिलारेपा, आवाहन, जीवन पुस्तक, हिमालय की पहरेदारी, हेमवती, सांवला का गीत, खोज के मोती, लाओत्से, लहासा, अंतिम देवदूत, मेडोना ओरिजलमा, आरे मैकडान जैसी कृतियों के अलावा शिकारी, मछुआरे और आदिम कामगारों की उनकी कृतियाँ अद्भुत प्रभावों की सृष्टि करती हैं। उनकी कृतियों की रंग योजना में ऐसी ताजगी है जो प्रायः देखने को नहीं मिलती। रोरिक की रेखाओं की प्रवाहमानता और उनके तूलिका घातों की सबलता का कोई जवाब नहीं। वे ऐसे कलाकार थे जिन्होंने भूदृश्यों और आकृतियों के रचाव में विलक्षण प्रतिभा का परिचय दिया था। जो लोग उन्हें केवल हिमालय के चित्रकार के रूप में ही जानते हैं, वे उनके विराट कला लोक से परिचित नहीं हैं। हिमालय श्रृंखला के तो वे नायाब चित्रकार हैं ही, जिन्होंने उसके समूचे सौंदर्य के साथ उसकी रहस्यमा रहस्यात्मकता को भी प्रकाशित किया।
रोरिक ने बनारस श्रृंखला शीर्षक चित्र भी बनाए थे, जिसमें बुद्ध, काल्की अवतार, रामकृष्ण आदि हैं। इसी तरह प्रयाग श्रृंखला में उनके महत्वपूर्ण चित्र हैं the Arhat Maitreya she who leads. ऐसे महान कलाकार रोरिक को दुनिया भर में सम्मानित किया गया। अनेक संस्थाएं उनकी स्मृति में बनाई गई। कुल्लू के निकट नग्गर में उनके निवास को एक कला केंद्र और संग्रहालय के रूप में विकसित कर दिया गया है। कर्नाटक चित्रकला परिषद बेंगलोर ने रोरिक सेंटर फाउंडेशन की स्थापना की है। कौन जानता था कि वकालत की शिक्षा प्राप्त कर रोरिक कला और संस्कृति के इतने बड़े अग्रदूत बनेंगे, जिनसे दुनिया भर के कलाकार प्रेरणा प्राप्त करेंगे। भारतीय आधुनिक कला का इतिहास भी रोरिक को याद किए बिना पूरा नहीं होता, क्योंकि इस कलाकार ने भारत की कला के सृजन में लगी अनेक पीढ़ियों को ही प्रभावित नहीं किया, वरन पूरी भारतीय संस्कृति को भी प्रभावित किया। भारत में प्रकृति, खासकर पर्वतों की श्रृंखलाओं के अंकन का कार्य रोरिक के कार्यों से ही प्रेरित है। आज भी ऐसे कलाकार हैं जो रोरिक को अपना परोक्ष गुरु मानकर काम कर रहे हैं। ऐसे ही एक कलाकार हैं सुखदास, जो लाहौल स्पीति के हैं, पर कुल्लू में रहकर हिमालय की उसी जीवंतता को अंकित कर रहे हैं जो रोरिक की कृतियों में उपस्थित है। बंगाल स्कूल सहित भारत की कोई आंचलिक शैली शायद ही हो जिस पर रोरिक की कला का कला की छाप ना हो। रोरिक ने हिमालय को अपने ढंग से रचा था और उसके वैभव को अपनी अनुभूतियों में उतारा था। उनकी तूलिका से पर्वतराज खिल उठा और अपनी अनेक आभाओं के साथ मुखरित भी। ऐसे कलाकार कभी मरते नहीं, रोरिक भी कभी नहीं मरेंगे, क्योंकि माइकल एंजेलो, लियोनार्डो, होकुसाई और रोरिक मरने के लिए नहीं पैदा होते हैं। आज बस इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में किसी नए कलाकार के साथ। नमस्कार।